हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम तोहिदुर रहमान है, मैं हूं टीम UppSkill से। और जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख लिया होगा, हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप जो है अगर एक entrepreneur हैं या फिर एंटरप्रेन्योरियल अपनी जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं तो ये जो पांच बुक्स हैं ये आपको जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। जहाँ पे हर एक बुक में जो है आपको बहुत चीज़ें सीखने को मिलेंगी, जहाँ पे कुछ बुक्स में ऐसी भी स्टोरीज होंगी जहाँ पे आपको ये पता चलेगा कि कैसे लोगों ने जो भी वो चुनौतियाँ फेस कर रहे थे उनके वजह से उन्होंने जो है क्या कदम उठाए जिसके वजह से उनका नाम बना। इसके साथ यहाँ पे जो है आपको और भी चीज़ें मिलेंगी सीखने को जो कि आपके इस एंटरप्रेन्योरियल जर्नी में हेल्प होने वाली है। वहीं पे मैं आपको ये भी बता दूं कि बुक्स जो है माने जाते हैं कि एक इंसान के सबसे अच्छे दोस्त होते हैं, तो आप जो है इसको पढ़ के ज़रूर कुछ ना कुछ सीख पाएंगे। और इस वीडियो को सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को SBCRIBE करके BELL icon को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम ऐसे ही जब भी नई videos डालें उसके नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो जो सबसे पहली बुक मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा वो है सेपियंस बाय युवल नोआ हरारे। मैं आपको बता दूं कि सेपियंस जो है वो एक बहुत ही अच्छी गाइड है, यहाँ पे जो भी ह्यूमन रेस की जो एंटायर हिस्ट्री है उसके बारे में यहाँ पे आप सीख पाएंगे और उसके एक एक्सपर्ट भी बन पाएंगे। यहाँ पे जो है आपको वो सारी चीज़ पता चल जाएंगी कि हमारी स्पीसीज़ जो है वो किन किन दौरों से गुजरी है, चाहे वो हमारे एंशिएंट एंसेस्टर्स हो, वहाँ से लेकर आज के टाइम पे जैसे हम लोगों ने इस धरती पे दबदबा बना लिया है उस सब के बारे में आपको जो है यहाँ पे समझ आएगा। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि एक फ़न एक्सपेरिमेंट करते हैं। ऐसा कीजिए, आप जो है अपने हाथ को ऐसे पूरा फैला लीजिए, ठीक है, ऐसे पूरा फैला लीजिए। अब आप मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है कि हमारा जो ये जो हैंड स्पैन है, इस स्पैन में कौन क्या लेंथ होगा इस स्पैन में जो कि हम ह्यूमन हिस्ट्री को हम लोग डिफाइन कर पाएंगे। आपको चुन सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे बोला है कि भाई पूरा आर्म लेंथ है या फिर एल्बो तक है या फिर हैंड तक है, तो मैं आपको बता दूं कि आप जो है यहाँ पे काफ़ी दूर हैं अपने अनुमान से, क्योंकि हमारा जो ह्यूमन हिस्ट्री है उसके बारे में अगर हम सिर्फ जानने जाएं तो वो जो है सिर्फ एक टाइनी माइक्रोस्कोप के बराबर होगा। ऑल्दो हम लोगों का जो है अर्थ में एग्जिस्टेंस बहुत कम है, लेकिन हम जो है बहुत दूर तक आ चुके हैं। और वो कौन से स्टेप्स है जिस वजह से हम लोग जो है इस वर्ल्ड को डोमिनेट कर पा रहे हैं, इस सेपियंस में जो कि युवल नोआ हरारे ने यहाँ पे लिखी है, उसमें आपको जो है हर एक स्टेप के बारे में पता चलेगा। वहीं पे आप हर एक एलिमेंट के बारे में भी यहाँ पे जान पाएंगे, जहाँ पे हमारी हिस्ट्री में जितने भी एलिमेंट्स रहे हैं, चाहे वो लैंग्वेज से लेकर मनी से लेकर साइंस तक हो, जिसके वजह से हम लोगों की आज के टाइम पे एग्जिस्टेंस है, वो सब आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा। वहीं पे बता दूं कि यहाँ पे तीन ऐसे इंटरेस्टिंग लेसन जो कि इस बुक में आपको सिखाएंगे स्पीशीज़ के बारे में, वो ये है कि जो एबिलिटी टू थिंक है उसके वजह से जो भी हमारे अर्ली ह्यूमंस हैं उनको लैंग्वेज मिली, इसके वजह से बोला यह जाता है कि एग्रीकल्चरल एडवांसेस हुए, जिसके वजह से उनको ग्रो करने में जो है, मतलब जो हमारे पूर्वज थे वो ग्रो करने में, एक्सपोनेंशियली ग्रो करने में उनको हेल्प मिली। इसके साथ ही यहाँ पे ये भी पता चलेगा कि इन्वेंशन ऑफ मनी और राइटिंग, इन दोनों की वजह से जो है जो ट्रेड में इंप्रूवमेंट्स है वो यहाँ पे हो पाए। इसके साथ ही आपको यहाँ पे ये भी पता चलेगा कि भाई बेटर इकोनॉमिक और कम्युनिकेशन मीन्स की वजह से यहाँ पे जो है साइंटिफिक प्रोग्रेस हो पाया है, जिसके वजह से हमारी जो रेस है उनको नेसेसरी वो एबिलिटीज़ मिली है, जिनके वजह से हम लोग जो है आज के दौर पे इस मुकाम तक जो है पहुंच पाए। दूसरी बुक जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है connect the dots by Rashmi Bansal. ऐसे बहुत ही कम बुक्स हैं जो कि इंडियन ऑडियंस को माइंड में रखते हुए लिखे जाते हैं और ऐसी ही एक ये बुक है जो कि रश्मि बंसल ने लिखी है। मैं आपको बता दूं कि ये बुक जो है स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो अपने आप से जो है हिंदी में बात करते हैं लेकिन दुनिया के साथ जो है वो लोग इंग्लिश में बात करते हैं। कनेक्ट द डॉट जो है वो एक कलेक्शन है यहाँ पे 20 इंस्पायरिंग स्टोरीज entrepreneurs की, जहाँ पे वो लोग जो है किसी भी बी स्कूल में नहीं गए, मतलब किसी भी बिजनेस स्कूल में नहीं गए। और ये जो बुक है वो एक कन्वर्सेशन के फॉर्म में लिखी गई है, जहाँ पे ऑथर जो है उन सब्जेक्ट्स को क्वेश्चन करता है, जहाँ पे वो जो है सब्जेक्ट्स को कॉम्प्लीमेंट भी करता है इंसाइटफुल स्टेटमेंट्स के साथ। इसके साथ अगर आप एक entrepreneur ऑलरेडी है तो आप जो है इस बुक के साथ बहुत अच्छे से रेजोनेट कर पाएंगे। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि इस बुक में जो ये 20 स्टोरीज हैं उनको यहाँ पे 3 सेट्स में डिवाइड किया गया है, जहाँ पे जुगाड़, जुनून और जुबान करके ये 3 सेट्स हैं जहाँ पे आपको ये पढ़ने को मिलेंगे। वहीं पे ये जो जितनी सारी स्टोरीज हैं इसमें बहुत सारे एडवेंचरस मोमेंट्स भी होते हैं, जहाँ पे वो लोग अपने इंडस्ट्री से लिटिल नोन जो फैक्ट्स होते हैं वो यहाँ पे शेयर करते हैं, जिसके वजह से वो लोग जो है कैसे उस सिस्टम को बीट कर पाए, यहाँ पे आपको ये पढ़ने को मिलेगा। वहीं पे ये बुक जो है एक बहुत अच्छी इंस्पायरिंग बुक है उन लोगों के लिए जो लोग जो है सिर्फ बैठ के ये सोचते रहते हैं कि हाँ भाई आइडिया है और हम लोग जो है इस पर काम करेंगे। तो भाई अगर आपके अंदर entrepreneurship का कीड़ा है तो आपको जो है ये बुक हेल्प ज़रूर करेगी अपनी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी को स्टार्ट करने में। तीसरी जो बुक है वो है आपकी यहाँ पे जीरो टू वन, जो कि पीटर थील की बुक है। इस बुक में जो है आपको पीटर थील की जो भी इनसाइड की फिलॉसफी है उसके बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा, जहाँ पे आपके स्टार्टअप को कैसे सक्सेस बनाने के लिए क्या-क्या स्ट्रैटेजीज की ज़रूरत है, यहाँ पे आपको जो है उसके बारे में पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पे आपको उन्होंने जो भी लेसन सीखे हैं जब उन्होंने पेपाल को फाउंड किया था और उसके बाद उसको बेचा था, और इसके बाद उन्होंने फिर Facebook में इन्वेस्टिंग की थी और कैसे वो जो है एक बिलियनर बने, और इस पूरे प्रोसेस के बारे में जो है आप जो है इस बुक में पढ़ेंगे। वहीं पे मैं बता दूं कि बहुत सारी ऐसी बुक्स होती हैं जहाँ पे आपको ग्रेट स्ट्रैटेजीज होती हैं सेलिंग के बारे में, मार्केटिंग होता है, प्लानिंग होती है बिजनेस की कैसे, इन सब के बारे में आपको जो है बताया जाता है। लेकिन ये जो बुक है आपको इन सब से हट के जो है पीटर थील का ये मानना है कि आप जो है इन सबको भूल जाइए और आप जो है एक ऐसा मतलब बिल्कुल ही अलग अप्रोच के साथ जो है आप लोग मैदान में उतरिए, और जिसके वजह से बताया जा रहा है कि आप वो जो सेम लीग है उसमें आप होंगे ही नहीं, एकदम आप डिफरेंट होंगे। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि पीटर थील जो है वो खुद में भी एक बहुत बड़े जीनियस रहे हैं, क्योंकि वो अंडर एज 21 में चेस मास्टर थे, उसके बाद उन्होंने एज 25 में डॉक्टरेट कर ली थी लॉ में। इसके बाद जो उन्होंने 35 की उम्र में अपनी एक कंपनी 1.5 बिलियन डॉलर में बेची। जीरो टू वन जो है आपको ये सिखाएगी कि कैसे पीटर थील जो है वो सोचते हैं, कैसे वो बिजनेस को अप्रोच करते हैं और अपने स्टार्टअप को बिल्ड करने के लिए, उसके फ्यूचर को बिल्ड करने और अपने फ्यूचर को बिल्ड करने के लिए इस वर्ल्ड में आपको ऐसे क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी वो सब आप इसमें सीख पाएंगे। वहीं पे इसमें कुछ ऐसे लेसन्स भी आप सीखने को मिलेगा जहाँ पे मैं बता दूँ कि यहाँ पे आपको ये मिलेगा कि जो सबसे बड़े लीप्स होते हैं ना प्रोग्रेस के, वो कभी भी हॉरिजॉन्टल नहीं होता, हमेशा वर्टिकल होता है, ये सीखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये भी मिलेगा कि सीखने को कि कभी कभी जो है मोनोपोलीज जो होती है वो अच्छी होती है, चाहे वो बिजनेस के लिए हो या फिर सोसाइटी के लिए हो, ये अच्छी होती है। वहीं पे आपको यहाँ पे ये भी सीखने को मिलेगा कि फाउंडर्स को जो है यहाँ पे एक सॉलिड विजन चाहिए, जिसके वजह से वो अपने बिजनेस को यहाँ पे जीरो से वन तक जो है ले जा पाएंगे। अगली जो बुक है वो है आपकी इन्फ्लुएंस बाय रॉबर्ट सियाल्डिनी। अब ये जो इन्फ्लुएंस बुक है वो गो टू बुक रही है मार्केटर्स के लिए जब से वो 1984 में रिलीज हुई है तब से। वहीं पे मैं बता दूं कि इस बुक में ऐसे सिक्स की डिलीवरी प्रिंसिपल्स आपको बताए जाएंगे, जहां पे जो भी ह्यूमन इन्फ्लुएंस होता है उसके पीछे क्या सिक्स प्रिंसिपल्स हैं और उनको जो है यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया गया है, जहाँ पे बहुत सारे प्रैक्टिकल एग्जांपल्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। इसके साथ ही मैं बता दूं कि डॉक्टर सियाल्डिनी जो है वो एक लेजेंड रहे हैं मार्केटिंग की दुनिया में, जहाँ पे मार्केटिंग और सेल्स के लिए जो है उनको जाना जाता है। उनके जो है तीन साल की रिसर्च, जहाँ पे उन्होंने एक कार डीलरशिप, एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन और टेली मार्केटिंग कंपनीज में उन्होंने जो रिसर्च की है, उसके बाद उन्होंने इस बुक को जो है 1984 में पब्लिश की है। सियाल्डिनी ने जो है यहाँ पे छः की प्रिंसिपल्स को डिस्कवर किया है, जिसके वजह से हम इन्फ्लुएंस होते हैं और हम कैसे डिसीजन जो है लेते हैं। पहला है आपका रेसिप्रोसिटी, मतलब कि कैसे हम चीज़ों का आदान प्रदान करते हैं जिसके वजह से म्यूचुअल बेनिफिट होता है। उसके बाद consistency, social proof, authority, liking, scarcity, ये सब चीज़ों के बारे में आप इन प्रिंसिपल्स के बारे में आप जो है यहाँ पे पढ़ पाएंगे। वहीं पे अगर आप एक entrepreneur हैं और entrepreneurship के वर्ल्ड में जो है आपको ये बुक काफ़ी हेल्प होने वाली है। सियाल्डिनी जो है अपने इन प्रिंसिपल्स को शॉर्टकट्स बोलते हैं, जहाँ पे ये बोलते हैं कि अगर उनको ट्रिगर किया जाए तो हम लोग जो है यहाँ पे कंक्लूजन्स पे बहुत जल्दी पहुँच जाते हैं। वहीं पे हमारा जो ब्रेन है वो यहाँ पे जो है शॉर्टकट्स यूज़ करने को हमेशा चाहता है, जिसके वजह से जो टाइम है वो यहाँ पे जो है बच सके। इसके साथ उन्होंने ये भी बताया है कि ये जो प्रिंसिपल्स हैं ये चाहे तो हम अपने खिलाफ या फिर हमारे लिए, ये दोनों केसेस में जो है यूज़ कर सकते हैं और आप इसको जो है बेटर तरीके से समझ भी पाओगे। यहाँ पे जो है दो तीन चीज़ें इनमें कुछ सीखने को जो आपको बहुत अच्छे से मिलेंगी वो ये है कि भाई जो रेसिप्रोसिटी बायस है, मतलब सामान का या चीज़ों का आदान प्रदान करना जिसके वजह से जो है एक म्यूचुअल बेनिफिट बना रहे, उसके वजह से कैसा जो है एक गुड कर्मा अकाउंट आपका बना रहेगा। उसके बाद जो है वो आपका आता है स्कारसिटी बायस, कि कैसे स्कारसिटी बायस काम करता है, क्योंकि इंसान जो है किसी भी अपॉर्चुनिटी को मिस करना नहीं चाहता। इसको आज के टर्म्स में फोमो भी हम कह सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे आपको ये भी पता चलेगा कि कैसे स्मॉल कमिटमेंट्स कर सकते हैं जिसके वजह से जो कंसिस्टेंसी बायस है वो ट्रिगर होगी और अपने गोल को आप जो है यहाँ पे रीच कर पाओगे। अगली जो बुक है वो है यहाँ पे this is marketing by Seth Godin. जैसे कि आप जानते हैं सेथ गॉडिन को जो है यहाँ पे एकदम आ, क्या बोलते हैं भगवान माना जाता है मार्केटिंग का, जहाँ पे इस बुक में आपको ये पता चलेगा कि भाई मार्केटिंग सक्सेस जो है वो आज के दुनिया में जो भी ऑडियंस की नीड्स होती है, उसके वैल्यूज़ होती है, उसके डिज़ायर्स होती है, उसके ऊपर फोकस करने से आता है, ना कि लोगों को जो है आप यहाँ पे मैसेज के थ्रू स्पैम कर सके उसके वजह से जो है यहाँ पे आएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि जो कन्वेंशनल एडवर्टाइजिंग हुआ करती थी वो जो है डेड हो चुकी है एक तरीके से। वहीं पे बहुत सारी कंपनीज जब वो मार्केटिंग के बारे में सोचते हैं तो उनको ये लगता है कि एड्स एड्स चलाने चाहिए, जहाँ पे उनको ये लगता है कि भाई उनके प्रोडक्ट या सर्विस को अगर वो लोग जितने आँखों तक लेके जाएंगे, जितने आँख उनके प्रोडक्ट को देखेंगे, उन्हें ऐसा लगता है कि भाई उनसे जो है ज़्यादा सेल्स आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। आज के इस नॉलेज एज में जहाँ पे लोगों का जो है अटेंशन स्पैन भी कम है और बहुत सारा नॉलेज है, इधर उधर बहुत कुछ देखने को मिलता है, तो भाई ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मार्केटिंग जो है कैसे काम करती है और मार्केटिंग एक्चुअल में है क्या चीज़। वहीं पे इस बुक से जो है आपको ये समझने को मिलेगा। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि दिस इज़ मार्केटिंग में जो है गॉर्डिन यहाँ पे जो भी मिसकंसेप्शंस हैं आपके मार्केटिंग को लेके, जो भी उसके सराउंडिंग होती है उसके बारे में एड्रेस करते हुए वो बताते हैं कि भाई मार्केटिंग को जो है कैसे सही किया जाता है। दिस इज़ मार्केटिंग में जो है गॉर्डिन यहाँ पे ये बताते हैं कि जो भी मार्केटिंग के रिगार्डिंग मिसकंसेप्शंस हैं उनके वजह से जो है यहाँ पे मार्केटिंग जो है इतना डिफिकल्ट बन जाता है। लेकिन सेथ गॉर्डिन जो है इस बुक में वो प्रिंसिपल्स आपको सिखाते हैं जिसके वजह से किसी भी कंपनी को सक्सेसफुली जो है इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में प्रोग्रेस करने के लिए मार्केटिंग कैसे की जाए उसके लिए यहाँ पे आप उनसे जो है सीख पाएंगे। वहीं पे इनमें दो तीन चीज़ें जो आपको सीखने को मिलेंगी वो ये है कि भाई इंटरनेट को यूज़ करके आप अगर अपने प्रोडक्ट को सिर्फ ऑडियंस तक लेके जाओगे तो वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, लेकिन अगर आप जो इंडिविजुअल्स हैं जिनको आप सर्व करना चाहते हो अगर उनको टारगेट करोगे तो ज़्यादा हेल्प यहाँ पे आपको मिलेगा। वहीं पे आप जो है यहाँ पे ये सीख पाओगे अपने ऑडियंस को कैसे जो है एक ट्राइब के अंदर लेके आ पाओ, जहाँ पे जो लैंग्वेज है वो यहाँ पे उनको कनेक्ट करेगा और वो जो है एक वर्ल्ड व्यू यहाँ पे देगा। इसके साथ ही आप जो है नेटवर्क्स का जो है कैसे यहाँ पे उसको यूटिलाइज करके पावर ऑफ नेटवर्क को कैसे यूज़ कर पाओगे और कैसे जो है आप जो अपने इनिशियल फैंस हैं उनसे जो है आप जो भी ऑफरिंग्स है उनको आप जो है जनरल पब्लिक तक ले जा पाओगे, इसमें आप सीख पाओगे। तो दोस्तों बस ये थी वो कुछ बुक्स जो कि आपको यहाँ पे हेल्प मिलेगी। अगर आपने इनमें से कुछ पढ़ी है तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कौन सी पढ़ी है, और आपको अगर लगता है कि और भी कुछ बुक्स हैं जो कि यहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है तो वो जो है आप कमेंट्स में ज़रूर बता दीजिएगा ताकि लोगों को भी यहाँ पे हेल्प हो। बाकी आपको वीडियो पसंद आई होगी, हेल्प हुई होगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, और हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक आप देखते रहिए UppSkill को, अपने आप को UppSkill करते रहिए। Thanks for watching.